हलो स्टूट्स नमिश्कार जी सलाम कैसे आप सब लोग बढ़िया जी मजे में योजक जी कह रहे थे कि सर आप मेरा नाम जरूर लीजेगा और गुंजन ने उन्हें कॉंग्रेचुलेट भी कर दिया है so very happy to see pretty then we have Rushikesh, Girish, Mahima, Gunjan, Muskan, Samantha, Girish, Madhav, Megha, Agrawal, Dipanshu ji, future Dr. Rhea, Barsha, Dr. John, Sachin John, Muskan, great so most of my doctors are already there very nice to see you people Divya ji, Namaskar, कैसे आप सब लोग, Dr. Shobhit, Udisha, great so we have 56 people watching now, make it cross 100 and likes भी उतने ही आने चाहिए साथ-साथ, मैं आपका chat follow करता रहता हूँ ठीक है जी, कैसे हैं सब लोग, एकदम, बढ़िया, Deepak, great, Kushal right, beautiful names, very good Madhav ji, great, Dr. Sachin John, hello, Kushal Dr. Shakti, good, मुझे अच्छा लगता है, लोगोंने अपने नाम के आगे टाइटल लगा लिया, Dr. ये हुई ना, मज़ेदार बात मैंने आपसे कहा थे, बढ़िया सा कोट भेजना है आप लोगोंने और मैंने आपको दिखाना है, तो अगली क्लास में दिखाऊंगा मैं आपको, पक्का, अभी तो हमाँ क्विज ले रहे हैं आपके साथ, so we have 98 people watching, thank you so much जी, जो लोग भी अपना कीमती समय निकाल कई, इस समय स्क्रीन के सामने हैं, चाहे आप मोबाइल पे देख रहे हैं, लैप्टॉप पे या अपने डेस्क्टॉप पे, thank you so much, I value your time, physics का quiz नहीं हो पाया, कुछ unavoidable circumstances के कारण, उसके लिए मैं तहे दिल से आपसे माफी चाहता हूँ, महिंदर सर आपसे इस बारे में बात भी करेंगे, definitely, so मैं आपको follow कर रहा था चैट पे, my name is Ritika, hello Ritika, मैंने आपका नाम देख लिया है, वासु गुपता, great, चलिए बटा जी, बिना समय जो है, वो बर्बाद किये हुए, हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, टेलिग्राम अप आप सब लोगों के पास होना चाहिए, मैं हर बार यह आपको बताता हूँ, इसके जरी आप हम से जुड़ सकते हैं, and then, आनकैडमी का लर्निंग आप आप अपने मोबाइल में रखिए, और प्लस के सब्स्रिप्शन के लिए, आप जो है, सब लोग रेड़ी हैं जी, थम्स अप साइन मिल सकता है मुझे एक, हाँ जी, गिरिश जी, थम्स अप साइन मिल सकता है, सौम्या, रंजीत, अंशुल, प्रिटी, सायद, भूमिका, धिमान, मुसकान, रिचा, रितिका, हाँ जी, बताइए जल्दी से, शैल जा राओ, सब कहा रहे हैं जी, थम्स अप साइन मिल सकता है, सार्थक शंडिल्या, आमिर असलम, कैसे हैं, सलाम आमिर जी, ग्रेट, गिरिश is also there, वरी नाइस तो सी यू पीपल है, एक रिष्टा बन चुका है, आप लोगों से, क्या function है enterokinase का, जब आप answer देंगे, तो 1 जरूर लिखेंगे आगे, जैसे भी आप answer कर रहे हैं न, प्लीज, तो यह ध्यान रखेंगे, आदना सम्क्यों नफ्यूस हो जाएंगे, suppose आपने 1 का जो भी answer देना है, तो 1 ऐसे आगे, हाइफन या 1 डॉट करके, so enzyme enterokinase stimulates release of pancreatic juice, बताइए जल्दी से, likes साथ के साथ आने चाहिए, ज्यादा से ज्यादा, it activates protein digesting enzymes, it functions in lipidization, functions in carbohydrateization, come on, जल्दी से देखने हैं, question number 1 का answer कौन दे रहा है, 1.2 कहा है, अकाश ने, अकाश is the first person to answer, परमीत ने भी जवाब दिया है, हलो परमीत, अकाश ने बहुत है 1.2, okay, great, कृती ने भी कहा है 1.2, so it activates protein digesting enzymes, that's the correct answer, कौन से protein digesting enzymes, देख लेते हैं बेटा जी, हमने पढ़ा था, trypsynogen, मैंने आपको बता है था न, pancreatic enzyme जो है, trypsynogen is converted into trypsin, which is also called enteropeptidase, so enterokinase और enteropeptidase, trypsynogen को activate करता है, clear है जी, right, majority of the लोगों का answer सही है, that's really nice to know, we have 172 people watching right now, great, keep liking the video, keep sharing, knowledge बांटने से बढ़ती है, trust me, हर बार ये बात कहता हूं, knowledge बांटने से बढ़ती है, तो जितना बांट सकते हैं, बाटिये, और likes भी जरूर कीजे मेरे लिए, from outer to inner, बाहर से अंदर, ध्यान देना है, question, जल्दवादी में गलब नहीं होना चाहिए, from outer to inner, the location of orbex plexes, orbex plexes network of neurons है, so ध्यान रखना है कि, कि किसके और किसके बीच में, question 2 आ चुका है, सिमरन आपका जवाब में सही है, रित्तिका आपका सही है, question number 2 का अंसर दीजी अब, जल्दी से, साहिल, लिख करके भेज़े कि आप 2 का अंसर देख रहे हो, 2.2 या 2.1, glutamic acid is an amino acid भूमिका, हाँ जी, बोलिए, tripsinogen को tripsin, आमिर ने सही जवाब दिया है, question number 2, आकाश ने जवाब दिये, 2 का 2, circular और longitudinal के बीच में, ध्यान से देख लिजे, outer to inner पूछा है, सार्थक ने कहा, अभी 1 का ही answer दे रहे हैं, सार्थक, I am asking for 2, outer to inner, ध्यान से देखिए, 2 का 1 कहा है, दियाने, that is longitudinal, फिर circular, सही कह रहे हैं, this will be the answer, आप देखे, किस तरह से हम इसको solve करेंगे, अगर हम layers देखें, सबसे अंदर है, mucosa, mucosa के बाद है, sub mucosa, उसके बाद है, circular muscles, circular muscles के बाद है, longitudinal muscles, तो हमें बताना है, outer to inner, और longitudinal muscles के बाद कौन सी layer होती है, बिटा जी, cirrhosa, तो ये वाली जो है, ये तो है innermost, agreed, और जो cirrhosa है, वो है outer most, तो आप से पूछा गया है, orbex plexus, A वाला, तो C, A, L याद रखना, मैंने इसे ऐसे याद रखा हूँ है, कि C और L के बीच में A है, तो यहाँ पे है, orbex plexus, तो outer to inner, longitudinal, orbex, फिर circular, longitudinal, orbex, फिर circular, I hope it is clear to you, clear है जी, right, question number two का answer, one है, आस्ता ने भी सही कहा है, दीपक ने भी सही कहा है, good, मेगा अगरवाल is also right, रोशनी बिश्वास is also right, बनी बृता दास, great, okay, मौनिका सेज, two का one, मौनिका ठाकुर, good, आपने भी सही कहा, इशाश्री, two का one, great, चलिए, right, peristelsis, किसी ने लिखा बीच में, बिलकुत सही कहा, आपने ये peristelsis को regulate करता है, ऐसा ही एक और प्लेक्सिस भी हम आगे पढ़ेंगे, that is, submucosal plexus, और misner's plexus, जो की submucosa के अंदर है, इसके लावा, submucosa और circular के बीच में भी है, right जी, 184 people watching, 184 likes भी तो आने चाहिए, साथ साथ, आप लोग देख रहे हैं, तो please like जरूर कीजे वीडियो, question number 3, जल्दी से, question number 3, answer बताते समय लिखेंगे जरूर, कि 3 का answer आप बता रहे हैं, all of the following statements concerning the esophagus are true, except, ध्यान दीजे, मैं हमेशा कहता हूँ, जब भी इस तरह का question करते हैं, तो except true, not true, जो भी पूचा है, उसे हम underline जरूर कर लेते हैं, चलिए, बोलिए जी, जल्दी से, दीपक जी, आगे बढ़िए, इसोफेगस is a muscular tube, 25 cm in length, that originates at laryngeopharynx, and ends in the stomach, पहली बात सही है, किसी ने कहा 3 का 3, okay, let me see, इसोफेगस produces mucus and digestive enzymes, इसोफेगस के बारे में, for passing food to stomach, इसोफेगस के बारे में, कल मैंने इसके sphincters भी बताये थे, अपर इसोफेगस स्फिंक्टर, लोर इसोफेगस स्फिंक्टर, इसोफेगस में starch digestion continue रहता है, लेकिन वो starch digestion जो है, वो salivriamylase के कारण continue रहता है, इसोफेगस अपना कोई भी enzyme secrete नहीं करती है, 190 people watching, make it 200 plus, आपके हाथ में हैं, आप कर सकते हैं, spread knowledge, spread love, spread peace, the same energy will come to you, मान के देखिये, यकीन करके देखिये इस चीज़ का, ये होता है, विश्वास कीजिए, universe का ये basic सिधान्त है, whatever kind of energy you give to the universe, the same is going bounce to back to you, great guys, चलिए, आगे बढ़ते हैं, next, question number four, question number four, answer देते समें, जरूर लिखेंगे, कि आप four का answer दे रहे हैं, taste buds are absent in, absent, you have to underline absent, हमें बताना है कि taste buds कहां नहीं होते, foliate papillae, circumvallate papillae, fungiform papillae, philiform papillae, योजग जी कह रहे हैं, जल्दी करो जी like, great, योजग आपने कहा था, मेरा नाम जरूर लीजेगा, और मैंने तो कई बार आपका नाम ले लिया, अब आपके हाथ में हैं, कि आप क्या करते हैं, जल्दी से, question का सही जवाब देते हैं, अकाश ने कह दिया जी, four का four, अकाश वही आज को कुछ हो रखा है, तुम हर question का answer सही मार रहे हो, और फटा फट, great, दिव्या, समन्था, परमीद, डॉक्टर सचिन, दीपक, बढ़िया जी, एक दम, बिल्कुल सही जा रहे हैं, four का answer four, बिल्कुल ठीक, great, hats off to you, philiform papillae, मैंने आपको बताया था, tongue के surface पे, there are projections of mucous membrane, which are called papillae, कई तरहें के papillae होते हैं, लेकिन सब में taste buds नहीं होते, सरकुम वैलेट papillae largest हैं, इनमें taste buds हैं, foliate papillae जो है, these are highly developed in children, ये बात बताई थी, foliate papillae highly developed in children, because कुछ लोग सोच रहे होंगे, कि foliate papillae में भी तो taste buds नहीं होते, बच्चों में इनमें taste buds होते हैं, philiform papillae जो है, 200 cross कराईए न जी, live जो लोग देख रहे हैं, जल्दी से, अपने front circle में आगे spread कीजी इस चीज़ को, let other people also get benefited, okay, so these are highly developed in children, and they contain taste buds, philiform papillae जो है, they provide rough surface to tongue, कार्णी वोर्ज में ये सबसे ज्यादा developed होते हैं, ये बात हमने discuss करी थी, great, मौनिका कह रही है, टेलिग्राम पर मेरा message रीट कीरिया जरूर, आज हम एक session लेने जा रहे हैं, especially आपकी problems पर ही, आप लोगों ने हमें कहा था, कि भई सवाल आप करेंगे, जवाब हम देंगे, तो हम तीनो faculty members, हम professors आपके साथ होंगे, आपके सवालों के जवाब देने के लिए, और भी कोई सवाल आपके दिमाग में हो, entrance exams को लेके तो ज़रूर पूछिएगा, राइट जी, ग्रेट, हर्ष द्वेदी कहरें, हमने अभी जवाइन किया है, कोई बात नी जी, आपने अभी जवाइन किया, हम तहे दिल से आपका स्वागत करते हैं, most welcome to this wonderful platform, बहुत अच्छे चे दोस्त आप यहां पे बनाएंगे, और बहुत अच्छे चे फेकल्टी मेंबर्स से भी आप यहां पे मिलेंगे, let's see question number 5, answer देते समय 5 ज़रूर लिखेगा, which statement best describes the relationship between gastric mucosa and vitamin B12, कल ही ये बात बताई है, जिन लोगोंने lecture attend किया था, डाइजेशन का, उन्हें बात पता होगी, stomach जो है, वो castles intrinsic factor release करता है, castles intrinsic factor is a glycoprotein, आप जानते हैं, castles intrinsic factor, stomach के oxentic यह parietal cell release करते हैं, वो एक चीज की absorption में मदद करता है, vitamin B12 की absorption में, तो पल दीजे answer 5 का 4 बता दिया है, रिच्चा ने भी सही कहा है, let me see, gastric mucosa secretes a substance that promotes absorption of vitamin B12, vitamin B12 को castles extrinsic factor भी कहते हैं, यह जो substance secret कर रहा है, वो कौन सा है, that substance is castles intrinsic factor, और यह castles intrinsic factor, vitamin B12, जिसका दूसरा नाम है, castles extrinsic factor, ध्यान रखना, यहाँ पे मैंने extrinsic factor लिखा है, और it is also called synecobalamin, ओके, so castles intrinsic factor helps in the absorption of castles extrinsic factor, that is vitamin B12, in the ileum region of small intestine, vitamin B12 का absorption जो है, वो ileum में होता है, so यह आपको ध्यान रखना है, it is in the ileum of small intestine by endocytotuses, यह बात हम आगे पढ़ेंगे भी lecture में, right मेरे बेटा जी, बढ़िया, great, सही जा रहे हम लोग, thumbs up sign मिल सकते हैं, परमीत जी कह रहे हैं, glycoproteinine origin, बिलकु ठीक है परमीत, आपने मुझे message भी लग से भेज़ा था, मेरे को याद है आपका नाम, Simran, बिलकु ठीक है, Girish, Sahil, Sabina, great, very good, Sabina के भी messages आते रहते हैं, परनव जी कैसे हैं, एकदम बढ़िया, Sinoakabellamene ठीक लिखा है आपने, wonderful, चलिए, great, बढ़े आ गई, जल्दी से, likes भी बढ़ाईए और जितने लोग currently देख रहे हैं, जितने जादा लोग होंगे न स्क्रीन पे, उतना आपको answer देने में मज़ा आएगा, कि इतने लोगों में मेरा answer सही गया है, this is what is the excitement and the thrill about such quizzes, आपको online platform पे perform करने का मज़ा, एक अलग से thrill मिलता है इस चीज़ का, question देखेंगे, which of the following vitamin is required for synthesis of collagen, and its deficiency impairs wound healing, ध्यान रखेगा, wound से आपको इंदाजा लग सकता है, कौन सा vitamin है इसका, जिसकी deficiency से आपने कभी पढ़ा होगा, कि bleeding tendency बढ़ जाती है, बोलिए जल्दी से, शुबम जी बढ़ी है आप एकदम, शुबम वर्मा जी, great, कनीज फातिमा कह रहे हैं, सलाम वालेकम, सलाम जी बिलकुल, प्यार भरा सलाम आप सबको, जितने भी लोग अपना time निकाल करके देख रहे हैं इस चीज़ को, I appreciate you people, hats off to you people, कि आप time को निकालते हैं, और screen के सामने आते हैं, और देखते हैं, और perform भी करते हैं उसमें, अपने answers भी देते, 6 का 1, ध्यान रखिए गलत जा रहा है, घरबड कर रहे हैं कुछ लोग, 6 का 4 किसी एक निकाशाद, वंदना ने कहा है, no, no, which is also called ascorbic acid, क्या आपको याद नहीं है, deficiency जो है इस विटामिन की, that causes what, scurvy, scurvy में क्या हो जाता है, capillaries की wall बहुत नाजूख हो जाती है, और gum bleeding, मसूडे जो हैं, हमारे gums जो हैं, they're highly vascular, capillary की wall नाजूख हो जाएगी, तो गडबड हो जाती है, उससे rapture हो जाएगी, vitamin C जो है, that is required for the synthesis of proline, proline amino acid होता है, और वो collagen के structure में involved है, ठीक है जी, 232, great, 192 likes, 400 cross कीजिए ऐसे जल्दी से, time बिलकुल waste नहीं करना है, मैं next question पर जा रहा हूँ, दीप्ती says, I'm also right, बिलकुल जी, आपका भी जवाब सही है, ओके, चलिए, next question, question number seven, in human beings, monophiodont teeth are, monophiodont का मतलब है, जो जिन्दगी में एक बार ही आते है, monophiodont जो एक बार आते है, ध्यान दीजिएगा, pre-molars, छोटे बच्चों में नहीं होते, molars are present at the place of pre-molars, वो वाली कहानी याद कर लेजिए, milk teeth, permanent teeth, answer बताईए, question number seven, answer लिखते समय, आप जरूर लिखेंगे, seven point something, जो भी answer आप दे रहेंगे, विपल, आपको बताना चाहिए, किस question का answer है बिटा जी, screen पे, और मेरे बोलने की अवाज में, थोड़ा time का difference रहता है, आपके पास पहुँचने में, so आप वो लिखेंगे जरूर बीजिए, 235 people, मज़ा आ गया जी, 235 people watching right now, चलिए, इसको cross कराते हैं, 200 से उपर ले जाएए, answer चाहिए मुझे, seven का three, विपल जैने का seven का three, okay, seven का two कहा है, संजे ने, संजे, संजे जी, eight premolars and four molars, that is the correct answer, eight, four, twelve, बारा दांत ऐसे हैं, जो जिन्दगी में एक ही बार आते हैं, right, and they are the monofiodon, eight premolars and four molars, जो fourth molar है, आखिर वाला दांत जो होता है, अकल वाला दां, great, सही है, आगे बड़े, चेलिए, आज मज़ा आ रहा है, मुझे लगता, आप इतना actively participate कर रहे हैं, यही beauty है, इस quiz की, जितने ज्यादा से ज्यादा लोग, आप अपने साथ जोड करके रखेंगे, उतना ज्यादा thrill और excitement, आपको भी बना रहेगा, कि आपका answer, पूरे throughout India, इस समय जगे जगे से बच्चे यह देख रहे हैं, इंडिया से बाहर से भी, निपाल से भी messages आते हैं हम लोगों को, in fact, श्री लंका से ही, एन कुछ students तो पाकिस्तान से भी हैं, so that is the beauty of this platform, इतनी दूर दूर से आप लोगों के साथ जुड़के, एक common platform पे जब आपका answer सही होता है, आज मैंने कितने लोगों के नाम बोले, तो आपको कितना गर्व महसूस हो रहा होगा उस बात को लेकर के, आकाश ने answer सही दिए हैं, तिपांचु ने भी सही बताया है, so that is the beauty of this platform, इसको avail कीजिए और जादा से जादा लोगों तक spread कीजिए, चलिए, next question, match the following, आपको glands दिए गए हैं, salivary glands, parotid, submandibular and sublingual, तीनों के ducts मैंने आपको बताये थे, duct of stansin, duct of watten, duct of rivenus, आपको correct match बताना है, answer देते समय ये जरूर लिखेंगे, कि आप question number 8 का answer बता रहे हैं, अदर्वाइस गडबड हो जाएगी मुझे जानने में, कि आप 7 का बता रहे हैं या 6 का बता रहे हैं, चलिए देखते हैं, parotid glands, the duct of stansin, submandibular, जिसको sub-maxillary भी कहते हैं, duct of watten, sublingual glands, duct of rivenus, अब आप देख लीजी, जो भी best इसमें match बन रहा होगा, that will be the answer, good, duct of stansin, duct of watten, duct of rivenus, देपांचु ने कहा, vomiting कभी कभी हो जाती है, बैटा, vomiting के बारे में detail में बताऊँगा, imasus, जब हम पढ़ेंगे, कि स्टमक का mucosa, जब किसी कारण से irritate होता है, तो वो अंदर के contents को बाहर फेक देता है, कोई आपने excess में alcohol ले लिए, आपने देखा होगा, जादा alcohol लेने के बाद भी लोग vomit करते हैं, because alcohol irritates the gastric mucosa, that results in the vomiting tendency, राइट जी, ठीके जी, चलिए, ओके, next question, टाइम कम, काम ज्यादा, पैपसिन, ट्रिपसिन और काइमो ट्रिपसिन, तीनों ही protein digesting enzymes हैं, आप जानते हैं, पैपसिन कहां से release होता है, स्टमक से, ट्रिपसिन, काइमो ट्रिपसिन, पैंक्रियास के enzymes हैं, options देखिए, number one, are all secreted with acidic digestive juices, they are secreted by pancreas, but activated by secretions of diodinum, ध्यान दीजे, क्या यह pancreas के enzymes हैं, तीनों, there are specific endopeptidases acting upon the peptide and polypeptide chains, they are exopeptidases, carboxy amino, question nine का answer, अब तक आ जाना चाहिए, question eight पे नहीं रुकना है, कौस्तव जल्दी से, question nine, nine, Roshni, Mahima, Umachandra, Ritika, Gurmahar Singh, beautiful name, Sonal is also there, hello Sonal, आप लेट हैं, कोई बात नहीं, जल्दी से participate करिए, nine का answer three, कह रहे हैं, कुछ बच्चे, okay, nine three, Simran says three, Shivendra says two, चलिए, मैं बता देता हूँ आपको correct answer, question number nine, the answer is, there are specific endopeptidases, they act upon the peptide and the polypeptide chains, right, Pepsin, Pepsinogen की form में, hydrochloric acid ने उसे Pepsin की form में convert किया था, right, आपने भी बताया है, Ritika, सही है, okay, right, Gita, चलिए, next question, question number ten, which of the following statement is true, ध्यान रखेगे, हमसे true बात उची गई है, कि कौन सी बात सही है, underline कर लेते हैं, वहीं पे, secretion of saliva in response to taste of food is acquired, खाना जुबान पे रखा और saliva आ गया, क्या ये acquired है या inborn है, सोचिए, secretion of saliva increases during sleep, क्या ये sleep के समय बढ़ जाता है, secretion of saliva in response to smell, sight, or the thought of food, it is acquired on the condition reflex, none of these, question ten का answer दीजिए, answer लिखते समय ten जरूर लिखे आगे, बताये, जल्दी से, come on, quickly, दोसों, 21 likes हो चुके है, 300 तक पहुंचा दीजिए, उसके बाद, हम लोग आपसे दुवारा मिलने वाले हैं, एक special session में, 10 का answer, 3 आया है, बहुत लोगों ने सही काहा है, Dr. Sachin also says, it's the right answer, प्रग्या ने ठीक बोला है, good, good, great, secretion of saliva in response to smell, sight, or the thought of food is acquired या conditioned reflex, यह वाली बाद गलत है, क्योंकि यह acquired नहीं है, यह वाली बाद गलत है, क्योंकि increase नहीं, decrease करता है, correct, right, चलिए, okay, next question, 11, at interval through the gastro-intestinal tract, which layer is thickened and modified to form the sphincters, the ring of circular muscles, देखे, मैंने आपको answer भी बोल दिया, ring of circular muscles, तो कौन सी चीज होगी, जो sphincter बनाएगी, sphincter का मतलब ही क्या है, ring of circular muscles, Dr. Kapil Gotham, 10 का 3 बोल रहे, okay, Asta, 10 का 3, जल्दी, Simran, कुछ लोगों तक शह थोड़ा सा network delay से पहुंच रहा है, चलिए बढ़िया, 211 people and 235 likes, 500 likes का promise कर रहा है, आपने, छोड़ूंगा नहीं तब तक आपको, जब तक आप 200 likes पूरे नहीं करेंगे, जल्दी, come on quickly, question number 11, answer आज आना चाहिए, question 11 का 3, विकास ने सही जवाब दिया है, Ritupova says, 3, okay, Monica, आपका answer शहएद गलत हो गया है, good, question number 11, it is 3, circular muscles, it is ring of circular muscles, which forms the sphincters, हमने कितने सारे sphincters पढ़ लिए, cardiac sphincter, pyloric sphincter है न, उसके लावा और भी sphincters पढ़ेंगे, अभी हम आगे, elementary canal में, ileocecal sphincter भी होता है, right बेटा जी, आगे बड़े, 242 हो चुके हैं, nice ओ चाहिए, secretion from which of the following cell, is not a constituent of gastric juice, ध्यान देना है, not a constituent, underline कर दिया मैंने, कौन सी चीज, gastric juice की composition में, नहीं आती है, कौन से cells का, देखिए, क्या इन में से कोई ऐसा cell है, जो hormone secret कर रहा है, question 12, answer आ जाना चाहिए मेरे पास, come on quickly, उरिशा सिंग, आपका भी answer सही है, एश्वर है, great, जल्दी बिताइए, जो question बोल रहा हूँ, question number 12, समे कम है, काम ज्यादा, जल्दी से, हाँ जी, बोली, बोली, come on quickly, question number 12, answer is, कौन से cells, zymogen cells, which are also called, peptic cells, parietal cells, which are also called, oxentic cells, and mucus next cells, which are secreting mucus, तो answer क्या होगा, इसका, 12 का answer, दे दी है, बहुत लोगा ने answer, 4 दी है, दीपती ने भी सही का है, हमांशू ने में ठीक बोला है, रुची, रानी अल्सो सेज, 4, G-cells, why, G-cells secrete, gastrin hormone, hormone, जो है, वो blood में जाएगा, hormones are not part of the gastric juice, correct, agreed, right, जल्दी से thumbs up sign भेजिए, 262 likes, आप आपको, सर आपका लालच बढ़ता ही जा रहा है, आप 200 कहते हैं, हमने 262 कर दिये, आप आप कह रहे हैं, 300 likes कर दो, कर दीजिए, चलिए, आपको इतना thrill भी तो दे रहा हूं है, मज़ा भी तो आ रहा है आपको इसमें, question number 13, 1, 3, answer देते समें ध्यान रखेंगे, आपको 13 लिखना है आगे, in stomach there is an additional layer of oblique muscles, कल बताया था, stomach में oblique muscles भी होते हैं, आपको location बतानी है, उन oblique muscles की, stomach की histology याद कीजिए, सबसे अंदर, mucosa, sub-mucosa, फिर oblique muscles, फिर circular muscles, फिर longitudinal और फिर cirrhosa, तो अब आप ध्यान दीजिए, कि किसके और किसके बीच में oblique हो जाएगा, question number 13, thumbs up sign आपके आगे, ओके जी, love you so much, great, 270 likes, 300 से पहले नहीं छोड़ूँगा, आपको, आप 300 कर दोगे, it is just that it thrills us, we faculty members, we professors, मैं महेंदर सर, रश्मी सर, discuss करते रहते हैं, आपस में lectures के बारे में, कि बच्चों को किस चीज में, जादा thrill आ रहा है, और जादा अच्छे से समझ आ रहा है, ओके जी, बताएए, 13 का answer, कुछ ने 1 कहा, कुछ ने 2 कहा, बेटाजी, answer इसका 2 नहीं हो सकता, it is 1, mucosa and circular muscles के बीच में, oblique muscles होते हैं स्टमक में, स्टमक की histology आप देख लेजेगा, 13 का एक जिन लोगों ने बोला है, उनका जवाब सही है, बिलकुल 13 का 1, ध्यान दीजिए, circular and longitudinal के बीच में, oblique नहीं है, mucosa, sub-mucosa, फिर oblique, फिर circular, got it, great, चलिए, next question, question number 14, sphincters control the rate of movement of GI tract, contents from one part of the gut to another, the sphincters are present at the junction of, कहा, कहा sphincters present हैं, बोलिए, question number 14, पे हम पहुँच चुके हैं, question number 14, प्रभाकर सिंग, सैल्जार राओ, आयान, रितु प्रभास, सुमेत, हान जी, जल्दी से, question number 14, सेजल, तरन्नुम, great, कौस्तव देशपांडे, 14 का 4, कौस्तव ने सबको बीट कर दिया, और आंसर, is all of the above, right, मेरे डॉक्टर्स, प्यारे प्यारे, धाईसो के करीब लोग जुड़ने वाले हैं हमारे साथ, आप बिल्कुल बने रहेगी, एक बहुत बड़ी है सेशन हम आपके लिए भी थोड़ी देर में लाने वाले हैं, जो की है, सवाल आपके जवाब हमारे, आप में से जिन लोगों ने सवाल भेजने हैं, पूरी टीम ने बैठ करके, उसके उपर मन्धन किया, उसके उपर विचार किया है, कि बच्चों की क्या-क्या queries हैं, क्या-क्या curiosities हैं, उसके सब जवाब आपको मिलेंगे, उसके लिए जरूरी है आप हमारे साथ बने रहें और और लोगों को भी जोडे रखें और likes बढ़ाते रहें तबी सचिन सर जो है दवारा से आपसे मिलेंगे आपसे थोड़ी दिर बाद में आपको वो ग्लैन बतानी है जो सबसे ज्यादा सलाइवा सिक्रीट करती है सबसे लारजस्ट पैरोटिड है सब मैंडी बुलर को ही सब मैक्जिलरी कहते हैं सब मैक्जिलरी टम हम आनिमल्स में प्रैफर करते हैं ही तैंक यू सो मच आज पिजा खाया है वैसे मैंने यहां पे और आप लोगों को miss भी कर रहा था मैं, is it parotid, it is submaxillary, is it sublingual, और is it infraorbital, the maximum contribution to saliva, question 15 का answer अब तक आ जाना चाहिए, 15 का answer, come on quickly, 2, yes, that's the right answer, 290 हो चुके हैं, 300 likes करेंगे तो मैं जाओंगा आपको छोड़के, और फिर दुबारा लौट के आओंगा, जल्दी से, it is submaxillary glands, which are also called submandibular glands, right guys, okay, एक question और ले लेते हैं, right जी, one more question, question number 16, the question 16 says, if the lower esophageal sphincter fails to close adequately, अगर lower वाला sphincter, cardiac sphincter ठीक से बन नहीं होता, after the food has entered into the stomach, stomach में खाना चला गया, sphincter बंद नहीं हुआ, the acidic contents of the stomach may move up in the esophagus, and they produce a burning sensation, क्या कहते हैं उस burning sensation को, 16 का answer देंगे, और उसके बाद फिर हम quiz, wine करेंगे, और एक नए beautiful section के साथ, आपके साथ मिलेंगे, एक और session जो हमने आपके लिए specially तयार किया है, आपकी ही demand पे, आपकी ही इच्छा थी, कि हम इस तरह का special session रखें, जल्दी, 16, 16 का answer कुछ 3 कह रहे हैं, कुछ 4 कह रहे हैं, जिन्होंने 3 कहा है, वो बिलकुल सही कहा है, question number 16, answer is 3, ठीक है जी, right, मेरे doctors, okay, so I hope आप में से, बहुत लोगों ने, बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, you all are doing a great job, हरेंदर कह रहे हैं, in fact, आप लोग भी बहुत great job कर रहे हैं, I am so happy, मतरब it was very exciting and thrilling for me, कि एक continuity के साथ, आप लोग लगाता बिना पलग जब के screen पे बैटे रहे, and we have 268 people who are watching, 300 plus likes हैं, that's really awesome, इसी तरह से आप बनाए रखी, अपना जजबा, अपनी शिद्दत के साथ, जुड़े रहे हमारे इस platform पे, जो कि आप खोदी कहते हैं, it is unbeatable, it is unmatchable, you cannot compare it with any other platform, nothing can replace the core academic teaching, I always say that, and यही हम सब लोगों का, मिल करके आपके लिए, दुआए हैं, जल्दी से पानी वानी, कोक वोक जो आपने पीना है, पीके फिर से वापिस लोट आईए, see you guys within few minutes, बाई बाई नमस्कार,